कि स्वागत है आपका आपके पने चैनल पर टिकनिक पाट साला में मैं दुर्गेश कुमार मिश्रा आप लोगों को अप्लाइट फीजिक सेकंड पढ़ा रहा था इधर कुछ दिनों से क्लासेज मेरी नहीं हो पा रही थी वीडियो नहीं अपलोड हो पा रहे थे तो उसका र अच्छा लगा कि आप लोग इतने सीरियस हैं पढ़ाई को लेके ठीक है तो अब आप लोगों के जो चप्टर वाइस वीडियो हैं वह कांटीनियू होते रहेंगे प्लस उसके साथ-साथ आप लोग रिवीजन भी करते रहें और पढ़ाई भी करते रहें ठीक है यहां जो 6392-469901 पर मैसेज कर सकते हैं ठीक है ना इस वाट्सप पर मैसेज कर देंगे जब कई बहुत सारे बच्चे हो जाएंगे तो में ग्रूप बना देंगे उसमें आप जो भी कोश्चन डालेंगे बच्चे खुद में आंसर देंगे और जिनका अंसर गलस से होगा वहम उच नहीं परेंगे पीर पड़े है ठीक है वो टोपीक आना चीए एक्स्टा चीजे नहीं वो चीजर आप Πरस्णल बात करिए ठीक है नंा इस पर फालतू ौबा थे नहीं सिर्फ परस्णल सम बाते पढ़ाय से related बते थीक है चलिए तो से बनाव से करते हैं इसतार करते हैं ऊंद करते हैं तो हमें कुछ कोश्चन लिया है तो आज भी कोश्चन करते हैं बाकि कल से आगे की क्लास में हम लोग टॉपिक वाइज आगे बढ़ेंगे ठीक है तो चलिए हम यहां से देखते हैं हम एक कोश्चन उठाते हैं करेंसे नंबर फस्ट है जितना कोश्चन हो जाएगा आज होगा अचने होगा यह प्रत्र प्रदेस्ट के लिए important होंगे तो पहला question देखते हैं कि पहला question कुछ इस प्रकार से दिया है क्योंकि पढ़ना देखिए पढ़ते रहेंगे ठीक है लेकिन अगर आप question नहीं solve करेंगे तो आपके concept क्या होंगे वो clear नहीं होंगे और question को बहुत easy तरीके से बताएंगे पूरी कोसिस करेंगे easy तरीके से बताएं ताकि जिससे कि समझ में आ जाए अगर समझ में फिर भी नहीं आता है तो आप लोग WhatsApp पे message कर सकते हैं ठीक है कि sir how are you ना यह message करेंगे या यह पूछेंगे कि sir यह question नहीं आ रहा है की तो कि इसका मान दिया है 900 ऑर इसका मान दिया है दो ओम और यहां पर एक皮ष में resistance लगा दिया बच्चों यह बोल दिया है कि यह का रिजिस्टेंस है ठीक है बोल दिया है कि यह 2 order ka resistance हि आज एक बच्चे का मैसेज आया था मैं बहुत मुझे हटली मुझे बहुत अच्छा लगा ठीक है उन्होंने मैसेज किया कि सर मेरी बैक लग गई है फिजिक्स में और आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं जो भी उन्होंने मैसेज किया ठीक है तो मुझे बहुत रियल में मुझे बह है समय की उपलब्दता किसी के पास नहीं होती लेकिन व्यक्ति उसी के लिए समय निकालता है जो उसके लिए बहुत important होता है ठीक है तो इस तरह की चीजों से मुझे motivation मिलता है इसलिए मैं कहता हूं आप लोग comment करते रहे ठीक है फालतो कमेंट नहीं लेकिन आप लोग अच्छा comment करते रहे ठीक है जो भी आप लोगों को उच्छित लगे अब देखे इस तरह का question दिया हुआ है तो इसको प्रिपत का अब पर तुल्य प्रत्रोद का मान क्या होगा अब पर पर अब पर पर आरेक्यूएलेंट का मान क्या होगा मतलब इस इसके बीच में आरेक्यूएलेंट का मान आप से पूछा है तो हमने बताया था कि जब कोई करेंट आई मान लेते हैं अगर यह करेंट कहीं भी डिस्ट्रिवीट होती है विद्रित होती है तो ये जो दोनों ब्रांचेस होती है वापस में कैसी होती है नीचन क données हो यह पापस में दूनों और तो इसको पहले पinya nem होगा जैसे दो गुड़े एक अगर बहमान इन दोनों रिजिस्टेंग दोनों के गुड़न फल के बराबर होगा तो हमारा क्या यूज होगा तीन गुड़े नो यहां पर है तो इस कंडिशन में क्या होगा बच्चों कि जो बीच वाला रेजिस्टेंस है यहां से हट जाता है क्या हो जाता है यहां से रिमूव हो जाता है तो जब बीच वाला resistance यहांप हट जाके देखिए, वह कितना हुआ, 27 बराबर कितना हुआ, 27 होग ने, कहने का मतलब क्या है? इन दोनों kalo resistance का गुडण फल जो है, 27 वो इन दोनों को रेशिचेंज के गुडण फल के मान कहीं, बराबर होगा, 27 बराबर सत्ताइस्त उस कंडिशन में क्या होगा हमारा जो ब्रीज होगा वो बैलेंस होगा और बैलेंस की कंडिशन में क्या होता है गैलनोमीटर में कोई करेंट नहीं होता है और जोसमें कोई करेंट नहीं होगा ठीक है अब देखिए बच्चों अब आई करेंट आ रही थी और यह में इसरफ इस ब्रांच में सिर्फ आइवन करेंड फ्लोह करेगा और हमने आप से बताया था अगर रेज़ीस्टिंस में तो दोनों आपस में कैसे हूंगे छारों आपस में कैसे सिरीज में होंगे कैसे पने सिरीज में होंगे तो देखीएगा सिरीज में होगा तब पता ना सी घ् LISA क्लिए अर एक्योवेलेदि अगर प्रॉला to क्या होगा फर्मुला यह अर रटू तो यह सिती नहีकंद चाहर हो जाएगा कितना हो जाएगा चार हो मौजब तो आप इसको हटाके आप यहाँ पे डिर्टली जो है चार होम का रिस्टेंस लगा सकते हैं यहाँ पर दूनों आपस में कैसे से और फ्लो करेंगे कैसे हो जाएंगे यह दोनों भी आपस में सिरीज में हो जाएंगे तो यह कितना हो जाएगा 27 और 9 कितना लेगा 97 salt सोलर 36 हो जाएगा ना तो कितना हो जाएगा 36 ओम का रिजिस्टिंस यहां पे हम लगा देंगे 36 flame neon अब आएवन दो होग हरहे है जो यहां आईवन में डिस्टिपोट हो एक रहा है याई एक होग care cheese चानाए अब होने सलब है और लोने में वैप आपको एक सौर्टकट फर्मूला बता था हार इक्युवेलेंट इस उकल टू क्या होता है आरवन इंटू आल टू अपान आरवन प्लस ठीक है न अब आरवन कमाल कितना है चार गुड़े 36 बटे चार प्लस रावन चर्क ट्र और चारिस चार कितना होगा बच्चों 40 होगा ठीक है कितना होगा इन şu चालिस हुआ अब इनको आप Grandpa लेंगे तो च्या अचलिए तो यह तो आपको को दे दिया ये तो आपको दे दिया पहले को शॉल करेंगे इसमें कोई केंटके बोले इतना थουμε उसको फिर से बता देंगे यहां थे सिस्कों कमेंटे करके यह आपको कमेंट करें या नहीं तो इसको आप सॉल्ट के लिजेगा ऐसा नहीं इतने पर छोड़ दिजेगा तो हम भी छोड़ देंगे ठीक है इसको और आगे सॉल्ट के लिजेगा कितना होगा यह देखिए 40 है ना तो यहां 144 है तो 40 तीया 120 जाएगा ना तो थ्री पॉइंट सम्थिंग आएगा सम्थिंग आप उसको बहुत कर लिजेगा जोभी आएगा तो दूसरे कॉशन पर चलते हैं यह हमारा पहला कोशन था अच्छा कोशन को में जब कोशन सॉल्व करते हैं तभी हमें पता चलता है कि हमने जो पढ़ा है जो उने पढ़ा है ठीरी यह हमें ठीड पढ़ी है जो यह बहुत बड़ी यहां कोशन दिया है देखिएगा आपको कुछ इस प्रकार से है हमने कुछ सेलेक्टिव कोशन उठाए है ठीक है फाल दो कोशन नहीं उठाए है और कुछ सेलेक्टिव कोशन उठाए है जिनको सॉल्फ करने पर आपके टोटल जो कॉंसेप्ट है वह क्लियर हो जाएंगे अब देखिएगा यहां पर यहां पर यहां पर एबी माल लीजे यह एक्सवाई माल लीजे और इन सभी रेस्टेंस की जो वैलू है वो पांचों माल लीजे पांचों पांचों यह भी पांचों यह भी पांचों यह भी पांचों ठीक है बसंगा रही है ना तो यह हमारा कोश resistance find करना है equivalent resistance find करना है ठीक है किसके बीच में X और Y के बीच में तो बच्चों देखिएगा यह question आपको देखने में भले typical लग रहा हो लेकिन यह जिसको अगर आप इसको solve करेंगे तो बहुत simple लगेगा अभी आप देखेंगे दो मिनिट में solve होगा ठीक है करना क्या है में करना कुछ भी नहीं है देखिएगा यह जो ब्रांच X है यहां X से इसको पकड़िएगा ठीक ना इसको पकड़ तो नहीं पाएंगे आप फिरहाल ठीक है लेकिन इसको आप अजूम करिए इसको आप यहां से उठाइए और इसको खीज दीजिए इधर क्या करेंगे इसको यहां से पकड़ के आप क्या करेंगे खीज देंगे इधर और इसको यहां से पकड़ के खीज देंगे इधर तो जब आप इसको यहां से पकड़ के खीजेंगे इधर तो उस condition में क्या होग यह दोनों रेजिस्टियंस उधर चले जाएंगे यह पोर्शन उधर चला जाएगा तो बन कैसे जाएगा ध्यांस देखिएगा जब इसको आप उधर खीज देंगे तो यह इधर चला जाएगा और यह ऐसे कुछ इस प्रकार से बनेगा देखिए गांसे यह पांच ओम पांच ओम का ठीके अभी देखिए क्या कि आपने इसको तो भीज दिया आपने बीच में पांच ओम का भी अपने लगा दिया अब बचा आपका ये बचा आपका ये इसको आपने क्या किया पकड़ के खीच लिया जब पकड़ की खीच लिया थी यह दोनों रेस्टेंस यह यहां पे यह दुन रेस्टेंस यहां पे और यह आपका टर्मिनल यहां पे अभी को समझ में आ अभी यह कुशन कैसे हो गया जस्ट प्रीवियस की तरह हो गया ठीके न जैसे आपका यह वाला था इसके पहले वाला था वैसे ही आपका यह भी कुशन हो गया अभी क्या है कि ट करने के गद्ट हो रहा है तो इसको तुरन रटा दीजे ठीक है अगर वह एकपल हो रहा है तो बीच का रिष्टन तुरंद रिमूब हो जाएगा तो यहां भी तो एककोल हो रहा है जैसे पिछले वाले एक कुश्टन में था ठीके तो पांच गुडे 5 पांच गुडे 5 तो 5 25 बराबर 25 तो 25 किसके बराबर है 25 के तो बीच का रिस्टन्स क्या हो जाएगा ब तो सरम कर लेंगे ठीक है अब तो इसमें कुछ रही नहीं गया ठीक है अब तो बहुत सी बहुत सिंपल हो गया अब यहां से करेंट करेंगे देखेगा बस चेक करने के लिए किसमें है टर यहां जो करेंट है वह इसंतल्टों क्हाँ करेंगा चलता ठीक है अगर समानधारा जितने हैं सोलक स्वाट करेंगे वो और शारे idea आपस में क्या होंगे सीरीज में होंगे क्यों क्योंकि सरीज में करेंट कमान सेम होता है ठीक है तो यहां से देखिए यह पांच और पांच किसमें हो जाएंगे सीरीज में हो और जब ये पांच और पांच सीरीज में हो जाएंगे बच्चों तो यहां पे यह क्या हो जाएगा इसको हटा कि 5-5-10-0 का सीधे लगा दिजिए ठीक है यहां 5-5-10-0 का रिस्टेंस शिद्व लगा दीजिए अब ये दोनों भी आपस में क्या है in si decision question लगा दीजिए पांच और पांचों का एड़ार के क्या हो जाएगा series में जूर जाता है ना यह 10 और दस में कैसे है तिके अब इतना पढ़ाने की बाद यह 10 10 गैसे आपस में कि यहां पे लिया दुदू होंगी इस बच्चित करंड आपको बताया था और एक्योईलेंट पहले भी बताया था और वॉन như अभी थोड़ेर पहले भी बताया था अरुटे कोस्टag होने को मतलब क्या है और वड़ा से और अर्टो जोग सह तो सबसंदेटimiento है तो बीस बट्टे 20 बराबर कितना हो जाएगा पांचों में आंशर है ठीक ना तो कहने का मतलब क्या है कि खोदा पहाड निकली चुहिया ठीक है तो इतना बड़ा फॉश्ण है लेकिन अगर आपका कॉंसेट क्लियर है तभी आपकी चीजित कर सकते हैं ठीक है न कहने कमदलब इसी को देख क्या रही क्या देदिया पेपर में तो हम कन्फ्यूज हो गए ठीक तो कैसे आगे कैसे बढ़ेंगे ठीक कहने के मतलब क्या है हमें हमारा Concept clear है question चाहे जिस तरह से पूछता है ठीक है तो हम question के practice क्रमिस भी कर्वाते रहेंगे बसड़तें आप लोग हमेशाथ है को अप डीट रहें आप डीट रहें अप्डेट रहें ठीक है टाकि से बillä अइन द बहाने से की नोटिफिकेशन आप सीधे पहुंच जाती है ठीक है तो नोटिफिकेशन पहुंचने के पहले आप लोग पहुंच जाये करिए ठीक है ना नोटिफिकेशन पहुंचे आप तक कि उसके पहले ही आप लोग पहुंच के देख लिया करिए ठीक है ना